नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचारों में। दोस्तों, यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगी सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में। तो दोस्तों, आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेयर करें। तो दोस्तों, सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर। यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का बड़ा ऐलान, पंचायत चुनाव के दौरान जान गंवाने वाले कर्मचारियों के परिजनों को मिलेंगे 30 लाख रुपए। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश में हुए पंचायत चुनाव के दौरान जान गंवाने वाले शिक्षकों के लिए योगी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। इसके तहत मृत शिक्षकों के परिजनों को 30 लाख रुपए की आर्थिक मदद का ऐलान किया गया है। यह फैसला कैबिनेट की बैठक के दौरान लिया गया। साथ ही चुनाव आयोग की गाइडलाइन में बदलाव करते हुए ड्यूटी पीरियड को 30 दिन माना है, जबकि सामान्य रूप से इसे तीन दिन का माना जाता है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, राज्य में शिक्षकों की मौतों के आंकड़े को लेकर बड़ा विवाद चल रहा है। इसके अलावा मुआवजे की राशि पर भी सरकार भी विपक्ष से लगातार हमलावर हो रही है। काफी मंथन और सलाह मशवरे के बाद राज्य सरकार ने यह तय किया है कि चुनाव की तिथि से 30 दिन के भीतर किसी भी वजह से मृत शिक्षकों व सरकारी कर्मचारियों के परिजनों को 30-30 लाख रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी। यूपी पंचायत चुनाव के दौरान कई शिक्षकों के कोरोना संक्रमित हो जाने के कारण उनकी मौत हुई थी। यही नहीं, यूपी शिक्षक संघ ने अपनी सूची जारी करते हुए कहा कि सोलह शिक्षकों की ड्यूटी के दौरान मौत हुई है। वहीं सरकार के बेसिक शिक्षा मंत्री ने इसे खारिज करते हुए कहा कि चुनाव के दौरान सिर्फ तीन शिक्षकों की मौत हुई। बस फिर क्या था, उत्तर प्रदेश में इन आंकड़ों को लेकर जबरदस्त विवाद छिड़ गया। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है, शिक्षक संघ सही जानकारी देगा या फिर सरकार का एक मंत्री? कमेंट में अपनी राय जरूर दें। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, केंद्र सरकार के साथ विवाद के बीच बंगाल के मुख्य सचिव ने दे दिया इस्तीफा, टीम ममता से जुड़े। जी हां दोस्तों, केंद्र और पश्चिम बंगाल सरकार में टकराव के बीच पश्चिम बंगाल के मुख्य सचिव अल्पन उपाध्याय ने पद और सिविल सेवा से इस्तीफा दे दिया है और वे टीम ममता से जुड़ गए हैं। केंद्र सरकार द्वारा इकतीस मई तक दिल्ली आने के फरमान के बीच यह फैसला लिया गया। ममता बनर्जी ने बंदोपाध्याय को तीन साल के लिए अपना मुख्य सलाहकार नियुक्त किया है। ममता बनर्जी ने इस फैसले के साथ साफ संकेत दे दिया है कि वे इस सियासी टकराव के बीच झुकने वाली नहीं है। हालांकि केंद्र के रुख से संकेत मिलता है कि तूफान यास को लेकर पश्चिम बंगाल में हुई प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बैठक से ममता बनर्जी की गैरहाजिरी का मसला अभी ठंडा नहीं पड़ा है। केंद्र सरकार के सूत्रों ने कहा है कि आदेश का उल्लंघन करने के कारण बंदोपाध्याय को चार्जशीट का सामना करना पड़ेगा। वहीं अब एच के द्विवेदी बंगाल के नए मुख्य सचिव नियुक्त किए गए हैं। दरअसल दोस्तों, ममता बनर्जी ने शहमात के इस सियासी खेल के बीच केंद्र सरकार पर हमला भी बोला। ममता ने कहा कि यह प्रतिशोध की राजनीति है, ऐसा क्रूर व्यवहार उन्हें कभी नहीं देखा।
वो ममता बनर्जी पर हमला करना चाहते थे, इसलिए मुख्य सचिव को निशाना बनाया गया। ममता बनर्जी ने दो टूक कहा कि केंद्र सरकार राज्य सरकार की सहमति के बिना किसी अफसर को वापस अपनी प्रतिनियुक्ति में लेने के लिए मजबूर नहीं कर सकती। बंगाल के मुख्य सचिव को दिल्ली आकर इकतीस मई तक रिपोर्ट करने के अल्टीमेटम पर उन्होंने यह तीखी प्रतिक्रिया दी। ममता बनर्जी ने कहा कि हमारे मुख्य सचिव अल्पन बंदोपाध्याय आज रिटायर हो गए हैं, लेकिन वे मुख्यमंत्री के मुख्य सलाहकार के तौर पर तीन साल तक सेवाएँ देंगे। दोस्तों, ममता बनर्जी ने आरोप लगाया कि पीएम मोदी नौकरशाहों के साथ बंधुआ मजदूरों की तरह सलूक करते हैं। अगर पूरी जिंदगी काम के प्रति समर्पित नौकरशाह का अपमान किया जाता है तो केंद्र सरकार और प्रधानमंत्री क्या संदेश देना चाहते हैं? बंगाली कैडर के कई अफसर केंद्र सरकार में हैं, क्या मैं उन्हें बिना सलाह मशवरे के बुला सकती हूं? बेहद नाराज ममता बनर्जी ने कहा कि आप नौकरशाही को डराना चाहते हैं, हम डरते नहीं हैं, हम आपसे नहीं डरते, जो डरते हैं वो टूट जाते हैं, हम लड़ेंगे और जीतेंगे। ममता बनर्जी ने दोस्तों यहां तक कह दिया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और अमित शाह तानाशाह हिटलर और स्टालिन की तरह व्यवहार कर रहे हैं। ममता ने कहा कि वह सभी राज्य सरकारों, विपक्षी नेताओं, आईएएस, आईपीएस अफसरों और एनजीओ से एकजुट होकर संघर्ष करने की अपील कर रही हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, कोविशील्ड की एक डोज ही है काफी, दूसरे की नहीं है जरूरत, मिक्सिंग डोज पर भी चल रही है स्टडी। जी हां दोस्तों, कोरोना वैक्सीन की कमी की खबरों के बीच सिंगल शॉट वैक्सीनेशन पर भी विचार किया जा रहा है। कोविड 19 वैक्सीनेशन बनाने वाली company Serum Institute of India की वैक्सीन कोविशील्ड भविष्य में सिंगल डोज वैक्सीन बनाई जा सकती है। फिलहाल देश में कोविशील्ड और कोवैक्सीन दोनों की ही डोज दो दो दी जा रही है। इसके अलावा वैक्सीन मिक्सिंग पर भी एक स्टडी की जा रही है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, Johnson and Johnson Sputnik light और कोविशील्ड वैक्सीन एक ही प्रक्रिया और फार्मूले से बने हैं। जॉनसन एंड जॉनसन और स्पुतनिक लाइट सिंगल डोज की ही वैक्सीन है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, भारत की विकास दर माइनस सात पॉइंट तीन प्रतिशत पर लुढ़की, अर्थव्यवस्था को 40 साल में लगा सबसे तगड़ा झटका। जी हां दोस्तों, कोरोना महामारी ने भारतीय अर्थव्यवस्था को बुरी तरह प्रभावित किया है। वित्त वर्ष 2021 में भारत की विकास दर माइनस में 7.3 प्रतिशत रही, जो कि पिछले चार दशक यानी कि 40 साल से भी ज्यादा समय का सबसे खराब प्रदर्शन है। सरकार द्वारा सोमवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक भारत की अर्थव्यवस्था 2020-21 की चौथी तिमाही के दौरान 1.6 प्रतिशत की दर से बढ़ी, जबकि पूरे वित्त वर्ष के दौरान जीडीपी में 7.3 प्रतिशत की गिरावट देखने को मिली। हालांकि जनवरी मार्च 2021 के दौरान वृद्धि दर इससे पिछली तिमाही अक्टूबर दिसंबर 2020 के 0.5 प्रतिशत वृद्धि के मुकाबले बेहतर थी, लेकिन ओवरऑल यह 7.3 प्रतिशत पर लुढ़क गई है।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, bihar में लॉकडाउन 8 जून तक बढ़ा, सीएम नीतीश कुमार ने ट्वीट कर दी जानकारी। जी हां दोस्तों, कोरोना वायरस के प्रकोप को देखते हुए bihar में लॉकडाउन एक बार फिर से बढ़ गया है। सीएम नीतीश कुमार ने खुद ट्वीट करके इस बात की जानकारी दी। उन्होंने कहा कि सभी लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और मास्क पहनें। नीतीश कुमार ने ट्वीट किया, कोरोना संक्रमण को देखते हुए लॉकडाउन को एक सप्ताह अर्थात 8 जून 2021 तक बढ़ाने का निर्णय लिया गया है, परंतु व्यापार के लिए अतिरिक्त छूट दी जा रही है। सभी लोग मास्क पहने और सामाजिक दूरी बनाए रखें। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में संक्रमण दर एक फीसदी से कम हुई, 24 घंटे में 648 मामलों की ही हुई पुष्टि। जी हां दोस्तों, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कोरोना की रफ्तार लगातार कम हो रही है। पिछले 24 घंटे में 648 नए मामले सामने आए हैं, जो कि 18 मार्च के बाद से सबसे कम है। इतने ही समय में छियासी मरीजों की मौत हुई और 1622 मरीज ठीक हुए हैं। दिल्ली में कोरोना संक्रमण दर जीरो पॉइंट निन्यानवे फीसदी पर पहुंच गई है, जो 19 मार्च के बाद पहली बार सबसे कम है। दोस्तों पिछले चौबीस, 24 घंटे में कोरोना के पैंसठ हजार दो सौ चालीस टेस्ट किए गए। शहर में इस समय 11,040 मरीजों का इलाज चल रहा है। रविवार को राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 946 लोगों में कोरोना की पुष्टि हुई है, जो कि 1% से भी कम संक्रमण दर है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बाबा रामदेव ने कहा, मैं एलोपैथी और डॉक्टरों के खिलाफ नहीं, मेरी लड़ाई ड्रग माफिया से है। दोस्तों योग गुरु बाबा रामदेव इन दिनों अपने बयानों को लेकर विवादों में घिरे हुए हैं। एलोपैथी को लेकर दिए गए बयान के बाद उन्हें माफी मांगनी पड़ी थी और बयान भी वापस लेना पड़ा था। हालाँकि इंडियन मेडिकल एसोसिएशन और बाबा रामदेव अब तक आमने सामने हैं। इसी बीच तमाम विवादों पर रामदेव ने एबीपी न्यूज से बातचीत की और अपना पक्ष रखा। बयान के बाद हुए विवाद पर बाबा रामदेव ने कहा कि मैं न तो एलोपैथी के खिलाफ हूं, न डॉक्टर्स के खिलाफ हूं और आईएमए के खिलाफ होने का कोई प्रश्न नहीं है। ठीक है, उन्हें अपनी राजनीति चलानी है, डॉक्टरों के बीच में अपनी नेतागिरी करनी है, तो उनके साथ में लड़ाई का कोई प्रश्न नहीं है। बाबा रामदेव ने कहा कि असली लड़ाई ड्रग माफिया के खिलाफ है, जो दो रुपए की दवा को दो हजार रुपए में और कभी-कभी तो दस-दस हजार रुपए में बेचते हैं। वे गैर जरूरी ऑपरेशन करते हैं, गैर जरूरी टेस्ट करते हैं। ये मैं नहीं कहता, डॉक्टर नेत्रहन भी कहते हैं और कई बार ओवरडोज देकर क्या-क्या हो रहा है। आपने डॉक्टर गुलेरिया जी को भी सुना है। पूरी दुनिया में लाखों करोड़ों लोगों की मौत होती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अलीगढ़ शराब कांड में तिरासी लाशों के बाद कार्रवाई हुई। संयुक्त आबकारी आयुक्त और उप, उप आबकारी आयुक्त सस्पेंड। bjp सांसद ने कहा डीएम को भी हटाएँ, अफसरों को जेल भेजें। जी हां दोस्तों, उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में जहरीली शराब से अब तक तिरासी लोगों की मौत हो चुकी है। इस मामले में सोमवार को प्रशासन ने संयुक्त आबकारी आयुक्त आगरा जोन रविशंकर पाठक और उप आबकारी आयुक्त अलीगढ़ मंडल ओपी सिंह को सस्पेंड कर दिया है। रविशंकर की जगह अब धीरज सिंह को आगरा जोन का प्रभार दिया गया है। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, यूपी में जहरीली शराब से अब तक तिरासी लोगों की मौत हो चुकी है। इसमें रविवार को ही 20 और लोगों की मौत हुई। जहरीली शराब का कहर अब अलीगढ़ के शहरी क्षेत्र तक पहुंच गया है। यहां के शहरी क्षेत्र में भी छह लोगों की मौत हुई है। इस संदर्भ में कई अफसरों को हटा दिया गया है। चौदह पुलिसकर्मियों को सस्पेंड किया जा चुका है। आगे भी जो अफसर दोषी पाए जाएंगे उन पर कार्यवाही की जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, अमेरिकी विशेषज्ञों ने दी चेतावनी, कहा कोरोना कहां से आया पता करो, नहीं तो अगली महामारी के लिए तैयार रहो। जी हां दोस्तों, कोविड की जड़ें कहां पर है, ये कैसे आया और किस तरह पैदा हुआ, ये पता करने के लिए दुनिया को चीन के सहयोग की जरूरत है। इसी तरह हम दुनिया को महामारी के खतरे से बचा सकते हैं। यूएस के दो प्रमुख बीमारी विशेषज्ञों ने यह राय जाहिर की है। ट्रंप प्रशासन में खाद्य एवं औषधि प्रशासन के आयुक्त रहे स्कॉट गोटलीब का कहना है कि सार्स कोविड टू का वायरस चीन के वुहान की लैब से निकला है। इस बात को बल देने वाली जानकारी ज्यादा निकल कर आ रही है। साथ ही चीन भी अभी तक इस बात को नकारने को लेकर कोई सबूत पेश नहीं कर पा रहा है, जिससे इस बात को लेकर शंका और गहरा जाती है। वहीं वन्य जीव से वायरस के इंसानों के शरीर में पहुंचने को लेकर अभी तक कोई ठोस जानकारी नहीं मिल सकी है। वहीं Texas Children Hospital Center for Vaccine Development के को डायरेक्टर पीटर होटेज का कहना है कि अगर हमें यह मालूम नहीं होगा कि महामारी की शुरुआत कैसे हुई तो हम भविष्य में भी इसके प्रकोप से बच नहीं पाएंगे। अपनी बात को बढ़ाते हुए होटेज कहते हैं कि अगर हम इसकी उत्पत्ति को ठीक तरह से समझ नहीं पाए तो इस तरह तो भविष्य में कोविड 26, कोविड 32 आ जाएगा। इसके बाद दोस्तों जान लेते हैं पूरी दुनिया और भारत में क्या है इस वक्त इस महामारी की ताज़ा स्थिति। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं पूरी दुनिया की। तो दोस्तों पूरी दुनिया में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा सत्रह करोड़ तीन लाख साठ हजार को पार कर गया है, जबकि दोस्तों इस महामारी से मरने वालों की संख्या पैंतीस लाख इकतालीस हजार को पार कर गई है। दोस्तों इस महामारी का सर्वाधिक असर अमेरिका पर हुआ है। अमेरिका के बाद में India, Brazil, France, Turkey, Russia, United Kingdom, Italy, Argentina, Germany, Colombia, Iran, Poland, Mexico आदि देशों का नाम आता है। तमाम देश इस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित हुए हैं। वहीं दोस्तों अब बात कर लेते हैं क्या है भारत के हालात, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज़ पसंद आई है तो इसे छोटा सा लाइक ज़रूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं। तो दोस्तों जल्दी से जान लेते हैं क्या है भारत के हालात।
दोस्तों, भारत में इस वक्त तक इस महामारी के संक्रमितों का आंकड़ा दो करोड़ अस्सी लाख को पार कर गया है, जबकि दोस्तों इस महामारी से मरने वालों की संख्या तीन लाख उनतीस हजार के पार है। दोस्तों, इस महामारी से सर्वाधिक प्रभावित राज्यों की बात की जाए तो उनमें महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, दिल्ली, वेस्ट बंगाल, छत्तीसगढ़, राजस्थान, गुजरात आदि अव्वल हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चाइना ने खत्म कर दी दो बच्चों वाली पॉलिसी, अब तीन बच्चे पैदा कर सकेंगे चाइनीज कपल। जी हां दोस्तों, चीनी सरकार ने अपने नागरिकों के लिए बच्चों के जन्म को लेकर लगाए गए प्रतिबंधों में ढील दे दी है। अब यहां कपल्स तीसरा बच्चा पैदा कर सकेंगे। सरकार ने यह कदम घटती प्रजनन दर में सुधार लाने और वर्कफोर्स की संख्या में आ रही गिरावट को रोकने के लिए उठाया है। 2019 में चीन में प्रसव दर करीब छह दशकों में सबसे निचले स्तर पर आ गई थी। चीन ने 1970 के दशक के आखिर में तेजी से बढ़ती जनसंख्या दर को धीमा करने के लिए एक बच्चा पैदा करने की नीति की शुरुआत की थी। इसके बाद देश में बुजुर्गों की आबादी बढ़ने और वर्कफोर्स घटने के डर से 2016 में इसे बदलकर दो बच्चे पैदा करने की अनुमति दे दी थी। फिर भी उम्मीद के मुताबिक नतीजे न मिलने पर चीन की सरकार ने एक बार फिर इस नीति को बदलकर तीन बच्चों की अनुमति दे दी है। दरअसल दोस्तों, चीन में सशक्त माएं या तो बच्चे को जन्म देने में हिचकती है या इसमें देरी करती है। वहीं युवा जोड़े बच्चे की परवरिश में होने वाले खर्च की बढ़ती लागत के कारण पीछे हट रहे हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, शेयर बाजार में तेजी, sensex बावन हजार के करीब पहुंचा, निफ्टी ने छुआ अब तक का सर्वोच्च स्तर। जी हां दोस्तों, भारतीय शेयर बाजारों में आज तेजी का रुख रहा। बंबई शेयर बाजार का संवेदी सूचकांक sensex 31 मई 2021 को 514.56 अंक यानी कि एक प्रतिशत की बढ़त के साथ इक्यावन हजार नौ सौ सैंतीस पॉइंट चौवालीस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी आज अपने सर्वोच्च स्तर पर पहुंचकर बंद हुआ। निफ्टी एक सौ सैंतालीस पॉइंट पंद्रह अंक यानी कि जीरो पॉइंट पंचानवे फीसदी की मजबूती के साथ पंद्रह हजार आठ सौ बयासी पॉइंट अस्सी के स्तर पर बंद हुआ। दोस्तों, रिलायंस इंडस्ट्रीज, आईसीआईसीआई बैंक और एचडीएफसी बैंक में आज जबरदस्त उछाल देखने को मिला। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, 5G तकनीक के खिलाफ जूही चावला ने खोला मोर्चा, मामले को लेकर पहुंची कोर्ट। जी हां दोस्तों, बॉलीवुड की दिग्गज अदाकारा जूही चावला ने 5G तकनीक के खिलाफ दिल्ली हाईकोर्ट में याचिका लगाई है। एक्ट्रेस ने अपनी अपील में इस तकनीक से पर्यावरण को नुकसान होने की संभावना जताई है। इस मामले को लेकर आज सुनवाई होनी थी। अभिनेत्री की याचिका को दूसरी पीठ के पास ट्रांसफर किया गया और अब इसकी सुनवाई 2 जून को होगी। दरअसल दोस्तों, जूही चावला ने अदालत से मांग की है कि 5G technology के इंप्लीमेंटेशन से पहले इससे जुड़ी तमाम स्टडीज को गौर से पढ़ा जाए, जो कि रेडिएशन से मानव जाति, जीव जंतुओं और पेड़ पौधों पर पड़ने वाले प्रभाव के बारे में है। साथ ही यह भी साफ किया जाए कि इस टेक्नोलॉजी से देश की मौजूदा और आने वाली पीढ़ी को किस तरह का नुकसान है या नहीं।
इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, राजस्थान के श्री गंगानगर में पेट्रोल एक सौ पांच रुपए प्रति लीटर और प्रीमियम डीजल एक सौ एक रुपए प्रति लीटर के पार, देश में सबसे महंगा। जी हां दोस्तों, पेट्रोल डीजल की लगातार बेहताशा बढ़ रही कीमतों ने आम आदमी का जीना मुहाल कर दिया है। दोस्तों मई के महीने में पूरे देश में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में चार रुपए से ज्यादा की वृद्धि कर दी गई है। राजस्थान में तो दोस्तों लगभग सभी जिलों में पेट्रोल की कीमतें सौ रुपए प्रति लीटर के पार पहुंच गई है, लेकिन पश्चिमी राजस्थान में भारत पाकिस्तान अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर पर स्थित श्री गंगानगर जिले में पेट्रोल डीजल की कीमतों के सभी रिकॉर्ड टूट गए हैं। श्री गंगानगर जिले में सामान्य पेट्रोल एक सौ पांच रुपए प्रति लीटर के पार जा पहुंचा है। यहां पेट्रोल की कीमतें देश भर में सबसे ज्यादा हैं। वहीं डीजल भी श्री गंगानगर में सौ रुपए प्रति लीटर का आंकड़ा पार कर चुका है। दोस्तों राजस्थान की राजधानी जयपुर में भी सोमवार को फिर से पेट्रोल डीजल की कीमतों में बढ़ोतरी दर्ज की गई और अब जयपुर में पेट्रोल की कीमत सौ रुपए पचहत्तर पैसे प्रति लीटर जबकि डीजल की कीमत तिरानवे रुपए पंचानवे पैसे प्रति लीटर के पार पहुंच गई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मौसम समाचार। जानिए अगले चौबीस घंटे और पिछले चौबीस घंटे के मौसम समाचार। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं बीते चौबीस घंटों की। तो दोस्तों पिछले चौबीस घंटों के दौरान झारखंड, गंगीय पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय और अरुणाचल प्रदेश में मध्यम से भारी बारिश हुई। उप हिमालय पश्चिम बंगाल में एक दो स्थानों पर मध्यम से भारी बारिश देखी गई। तटीय कर्नाटक और मध्य प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर भारी बारिश हुई है। bihar, मध्य महाराष्ट्र, कोंकण और गोवा के कुछ हिस्सों, ओडिशा, अंडमान व निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, छत्तीसगढ़ और शेष पूर्वोत्तर भारत में हल्की से मध्यम बारिश हुई है। हालांकि दोस्तों उत्तर में राजस्थान के कुछ स्थानों पर हीट वेव की स्थिति देखी गई। अब दोस्तों बात करें आगामी चौबीस घंटे की, तो दोस्तों अगले चौबीस घंटों के दौरान उत्तर पूर्व भारत, तटीय कर्नाटक के कुछ हिस्सों और केरल के कुछ हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश और गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। लक्षद्वीप, शेष केरल, मध्य महाराष्ट्र, मराठवाड़ा, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश के उत्तरी तटीय हिस्सों पर हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और उत्तरी राजस्थान के कुछ हिस्सों में मेघ गर्जना, धूल भरी आंधी और बारिश हो सकती है। राजस्थान के भी अलग-अलग हिस्सों में लू जारी रह सकती है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, Gold silver price today, सोने में आया उछाल, चांदी हुई थोड़ी नरम। ये कीम जी हां दोस्तों, सोने की कीमतों में आज बढ़ोतरी हुई जबकि चांदी की कीमतों में हल्की गिरावट आई है। राजधानी दिल्ली में सोना एक सौ पंचानवे रुपए बढ़कर अड़तालीस हजार छह सौ आठ रुपए प्रति दस ग्राम हो गया, जबकि चांदी पंद्रह रुपए गिरकर सत्तर हजार पाँच सौ इक्कीस रुपए प्रति किलोग्राम पर ट्रेंड कर रही है। वहीं दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय बाजार की बात करें तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोना उन्नीस सौ पाँच डॉलर प्रति औंस जबकि चांदी सत्ताईस पॉइंट पंचानवे डॉलर प्रति औंस पर कारोबार कर रही थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, ओलंपियन सुशील कुमार पर मकोका लगाने की तैयारी, आसानी से नहीं मिलेगी जमानत।
जी हां दोस्तों, दिल्ली पुलिस ओलंपिक पदक विजेता सुशील कुमार पर मकोका के तहत कार्यवाही करने की तैयारी में है। मकोका के तहत संगठित अपराध करने वालों पर कार्यवाही होती है और मकोका लगने के बाद आसानी से जमानत भी नहीं मिलती है। इस कानून के तहत उम्र कैद तक की सजा का प्रावधान है। छह महीने तक चार्जशीट दायर कर सकते हैं। दरअसल दोस्तों, सुशील कुमार गैंगस्टर काला जठेड़ी और नीरज बवाना के संपर्क में था। आरोप है कि सुशील कुमार काला जठेड़ी और नीरज बवाना को लोगों की हैसियत और उनके कामकाज की जानकारी देता था। पुलिस के मुताबिक 2018 से सुशील और गैंगस्टरों का गठजोड़ हुआ, लेकिन सागर धनखड़ की हत्या के दौरान सुशील ने नीरज बवाना और असोड़ा गैंग का सहारा लेकर काला जठेड़ी के भतीजे सोनू को ही पीट दिया, जिससे काला जठेड़ी और सुशील के बीच रिश्तों में दरार आ गई। पुलिस के मुताबिक सुशील कुमार की भूमिका पूर्व एमएलए रामवीर शौकीन की तरह थी, जो पर्दे के पीछे रहकर अपने गैंगस्टर भांजे नीरज बवाना के लिए काम कर रहा था। रामवीर शौकीन भी जेल में है। गैंगस्टर संदीप काला उर्फ काला जठेड़ी और गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। दिल्ली पुलिस ने पांच लोगों को यानी कि पांच गैंगस्टरों को मकोका मामले में गिरफ्तार किया है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर आ गई कोरोना की थर्ड वेव। महाराष्ट्र के अहमदनगर में 8000 बच्चे कोरोना संक्रमित, मच गया हड़कंप। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र में कोरोना की तीसरी लहर की आहट महसूस होती दिख रही है। यहां सिर्फ एक शहर में 8000 से ज्यादा बच्चे कोरोना की चपेट में आ चुके हैं। बच्चों में बेहताशा संक्रमण के डरावने आंकड़े इसी मई महीने के 30 दिनों के हैं, जिसके बाद जिला प्रशासन और स्वास्थ्य विभाग के माथे पर भी चिंता की लकीरें बढ़ गई है। वहीं दोस्तों, विशेषज्ञ पहले ही बता चुके हैं कि कोरोना की आगामी तीसरी लहर बच्चों के लिए ज्यादा खतरनाक होगी। इससे पहले बच्चों में संक्रमण के ज्यादा मामले राजस्थान में दर्ज हुए थे। दोस्तों, चिंता के ये हालात तब हैं जब राज्य सरकार करीब दो महीनों से तीसरी लहर का मुकाबला करने के लिए एडवांस तैयारियों के दावे कर रही है। तो दोस्तों, यह थी आज की तमाम बड़ी खबरें। इसके बाद दोस्तों बारी आती है आज के माइंड क्विज क्वेश्चन की। जी हां दोस्तों, एक आसान से सवाल का जवाब देकर आप जीत सकते हैं एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों, आज का सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। दोस्तों, आपको बताना है भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है। जी हां दोस्तों, अगर आप जानते हैं भारत के राष्ट्रीय पशु का नाम तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। अगर दोस्तों आपका जवाब होता है एकदम सही और आप चुने जाते हैं लक्की विजेता के रूप में, तो आपको मिल सकता है एक अमेजिंग सरप्राइज गिफ्ट हमारे यूट्यूब चैनल की ओर से। तो दोस्तों जल्दी से अपना उत्तर कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबा लीजिए। धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद, जय भारत।